जेनियू में हमारे साथ है दीक्षा राहुल दीक्षा पलवल से हैं मैं तपूर्ण बात पता चलिए दिक्षा के बारे में वो धंबूमी से भी जुड़ी हुई है दिक्षा जो चोदर तारी को चुनाव होने वाले जेनियू के अंदर पाप्षा पिछले कई सालों से नंबर में हमने पहला एलेक्षन लड़ा और जब हम पहला एलेक्षन लड़े ते तभी बहुत बड़ा इंपयक्त था कि जैब्यू में पहली बार जीवीं के अनरे लगाए ते जो अपने लोग थे उनको एक स्पेस मिला ये सुसने का कि हमारे वोट कहां से जाने चाहें और फिर इतना इंपेक्टिफुल था एलेक्शन और तीसी बाज हम एलेक्शन लडए लेफ्ट यूनिटी साथ था हम सेकेंड नमबर पे थे इस बार हम सिर्फ और सिर्फ वही फॉर्मला पिस्तमाल कर रहें कि 85 पर से हम लोग बाउजन आइडल से चल जो साब कांशीर हम ने दिया था और सबकाशियां ने बोल था पीपल गडरी लिडिश्ट इस बार जबापने कैंपेंड जडरें तो हम उनको बोल रहे हैं हम उनको बोल रहे हैं कि तुमको जाना पड़ेगा वट सौट अफ लीडर्शिप यूवांट सापकाशियां हम वोट का अदिकार बाजा निज्ट प्रशन ने वोट का अधिका सिखाके कि किस सरह यूज करने पावर ऑफ थम में बता के कहां का इसमाल करने और पहली बार सापके कारणी बाहुजी सत्ता आप तो जब बाहुजी सत्ता बाहर आ गई है तो हम इस्टूडेंस को भी जब हम पढ़ते हैं और एजुकेट होते ह अब हम ऑर्गनाइज होंगे बाहुजन होंगे और सत्ता लेकर जेनियो में बाप साप बाहुजन आइडॉलिजी के लेकर चल रही है इस बार लेफ्ट और राइट ने भी मेने पूरे पूरे कॉलिज में देखे उनके पैलर्स पर भी बाहुजन जो महनायक है बाहुजन ज कि बिना बाहुजन आप बिना साप कांशे में राजनिती नहीं कर सकते हैं तो मैं बस यही बोला चाहूंगे जैसे साप कांशे हम लोगो बाहुजन एक साथ होगा तब तब लेफ्ट और राइट जैसे हो जाएंगे कार उट्रीक होने वाले चांकि स्टूनाओं के लिए कि अपील करने चाहिगे मैं सिर्फ इतना पोल लोगी स्टूनाओं के लिए हर एक को इस्तिमाल करेंगी तुम्हें बिस यह बोला चौंगी बाबसाब ने हमको राइट वोर्ट दिया और साप काशिर हम ने हमको पावर अफ्थ थम दिया और वोज्व सकता स्वाबित करने पड़ेगी तो यह तिया झाल झाल